हाय फ्रेंड्स, मैं अमन एसपीडी के करंट अफेयर सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। चलिए पिछले वीडियो में 290 तक के क्वेश्चन को देख लिए थे, अभी दो सौ इक्यानवे से देखेंगे। चलिए देखते हैं। कह रहा है कि चौथे एशियाई पैरा खेलों में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये जो भारत के द्वारा जो पदक जीता गया है वो टोटल 111 जीता गया है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं दो सौ इक्यानवे नंबर से रिलेटेड फैक्ट्स को। कह रहा है कि एशियाई जो आपका पैरा खेल था 2023 में संस्करण क्या था, ये चौथा था। पहला स्थान किसका आया है आपका? चीन का आया है। भारत का स्थान क्या रहा है? पांचवा। भारत ने कुल कितने पदक जीते? 111 पदक। चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ बिरानवे को देखते हैं। कह रहा है कि कलकत्ता नाइट राइडर्स ने किसे अपना नया मेंटर नियुक्त किया है? तो ये जो ये नियुक्त किया गया है वो गौतम गंभीर को किया गया है, इसलिए आपका जो ऑप्शन होगा वो डी हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए ये क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरानवे को देखते हैं। कह रहा है कि जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हो गया, वह किस देश के निवासी थे? तो वो जो आपके थे वो कहाँ के थे? बांग्लादेश के, याद रखिएगा। देखिए कुछ और व्यक्ति हैं जो चर्चित रहे हैं, उनका भी हाल ही में निधन हुआ है। चलिए उनसे रिलेटेड फैक्ट्स को देख लेते हैं। जैसे आपके ये बिहार के थे आपके बिंदेश्वरी पाठक, याद रखिएगा। इनका जो मतलब निधन हुआ था 15 अगस्त 2023 को, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। एक इनसे रिलेटेड एक और फैक्ट्स है कि पद्म विभूषण 2024 से इन्हें ही नवाजा गया है। तो पद्म विभूषण पाँच लोगों को दिया गया है, तो उसमें ये पहले व्यक्ति हैं, मतलब सिंगल यही एक व्यक्ति हैं जिनको मतलब मरणोपरांत पद्म विभूषण से नवाजा गया। ये कहाँ के हैं? बिहार के। देखिए और दो तीन देख लेते हैं, जैसे सलीम दुरानी, इनका भी जो है निधन 2 अप्रैल को हुआ है, ये पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं। उसी तरह से प्रकाश सिंह बादल, इनसे इनके ये नाम से तो आप लोग परिचित होंगे, ये पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। अरुण कब हुआ है? 25 अप्रैल 2023 को। अरुण गांधी, इनका ये जो थे ये गांधी जी के पोते थे, इनका भी निधन 2 मई को हुआ है। महात्मा गांधी के ये क्या थे? पोते थे। चलिए क्वेश्चन नंबर ये दो सौ चौरानवे को देखते हैं। कह रहा है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट से ग्रे लिस्ट से हटाया है? तो ये जो हटाया गया है वो अल्बानिया को हटाया है, तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अब देखिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1989 में हुआ था। इसका मुख्यालय फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। देखिए अल्बानिया आया है तो अल्बानिया की जो राजधानी है वो तिराना है। इसकी अगर मुद्रा की बात करें तो अल्बानियाई लेक, याद रखिएगा। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर, मुद्रा रिंगिट। म्यांमार की राजधानी नेपिडॉ, इसकी मुद्रा क्यात, याद रखिएगा।
चलिए दो सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में 12 जीएसटी सेवा केंद्रों को लॉन्च किया है? तो ये जो किया गया है लॉन्च वो आपके गुजरात में किया गया है, इसलिए आपका ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। चलिए ये जीएसटी आया है तो जीएसटी से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स को देखते हैं। जैसे भारत में जीएसटी 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया, जो कनाडा देश के मॉडल पर क्या है, आधारित है, याद रखिएगा। देखिए एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 द्वारा भारत में जीएसटी को लागू किया गया, लेकिन अगर संविधान संशोधन बिल पूछ देते, एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन बिल था, याद रखिएगा। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति ने दिया था। तो क्वेश्चन ऐसे करके पूछ देता है, विजय विजय केलकर समिति किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा कि जीएसटी को लागू कराने में सुझाव इन्हीं का है। अब देखिए कि जीएसटी को लागू करने वाला पहला राज्य कौन है आपका? वो असम है। तो जीएसटी संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं, इस पॉइंट को भी नोट रखिएगा कि पंद्रह डिजिट होते हैं, याद रखिएगा। चलिए दो सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि एशियाई शूटिंग चैंपियनशिप में किस भारतीय शूटर ने भारत के लिए ग्यारहवां पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया है? तो ये जो हासिल किया गया है ये मनु भाकर ने हासिल किया है, इसलिए आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ संतानवे को देखते हैं। तो ये दो सौ संतानवे में कर रहा है कि एयरबस ने भारतीय एरोस्पेस क्षेत्र में प्रतिभा विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? तो ये जो समझौता किया गया है आपका वो आईआईटी कानपुर के साथ किया गया है, इसलिए आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए दो सौ अंठानवे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो दो सौ अंठानवे का जो आपका आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, नई दिल्ली में किया गया है। नई दिल्ली में अभी और सारे मतलब राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। जैसे आपका आठवां भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन जो है नई दिल्ली में किया गया है 24 नवंबर 2023 को। सम्मेलन का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किया है। सम्मेलन का जो विषय था वो भूमि, जल और नदियों के साथ विकास, याद रखिएगा। अब देखिए बी ट्वेंटी तो को कहते हैं बिजनेस ट्वेंटी समिट इंडिया 2023, इसका आयोजन जो है आपका नई दिल्ली में 25 से 27 अगस्त 2023 के बीच किया गया। ये चलिए एक और है आठवां रायसीना डायलॉग 2023, इसका इसको भी देख लेते हैं। इसका भी आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में। सम्मेलन का उद्घाटन किन्होंने किया है? हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। मुख्य अतिथि कौन थे? तो वो जॉर्जिया मेलोनी, इटली की प्राइम मिनिस्टर है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ये तीन, ये दो सौ निन्यानवे को देखते हैं। कह रहा है केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बाँध परियोजना को मंजूरी दे दी है, यह किस राज्य में से संबंधित है? तो ये जो आपका जो संबंधित है वो आपका उत्तराखंड से संबंधित है, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं कि तीन सौ का ये कह रहा है केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूल का शुभारंभ किया? तो ये जो किया गया है वो आपका किया गया है हरियाणा में, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ये तीन सौ, हाँ चलिए तीन सौ एक नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो जो आपका राष्ट्रीय एकता दिवस है वो आपका मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। याद रखिएगा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल का ये जन्मदिन है। चलिए इससे कुछ और भी दिवस को देख लेते हैं जो अक्टूबर में सेलिब्रेट किया जाता है। वो देखिए आपका जो है विश्व शिक्षक दिवस, इसको जो है आपका पाँच अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व खाद्य दिवस, इसको ना सोलह अक्टूबर को, ये इंपॉर्टेंट है, देखते हैं इसका थीम दो हज़ार तेईस का क्या था। कह रहा है कि water is life, water is food, leave no one behind, याद रखिएगा। कह रहा है कि विश्व पोलियो दिवस, ये आपका चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके 2023 का जो थीम था ये माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य, माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य। संयुक्त राष्ट्र दिवस, संयुक्त राष्ट्र यूएनओ का जो स्थापना हुआ था वो 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था, तो इसीलिए संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। 2023 में इसकी थीम थी equality, freedom and justice for all, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 302 को देखते हैं। कह रहा है कि हाल ही में आयोजित एथुरी, एथुरियम उत्सव किस राज्य का, किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो ये जो आपका है वो सी हो जाएगा आपका मिजोरम का। चलिए इससे रिलेटेड और भी फैक्ट्स को देख लेते हैं। जैसे उसमें ऑप्शन में है सिक्किम, त्रिपुरा और मणिपुर। तो त्रिपुरा में तो शायद नहीं मनाया जाता है, लेकिन देखिए सिक्किम में आपका भुमचू महोत्सव मनाया जाता है, याद रखिएगा। उसी तरह से मिजोरम में आपका तो पता अभी जस्ट डिस्कस किए ही एथोरियम उस महोत्सव, और आपका मणिपुर में मेरा होचोगोवा उत्सव, मेरा होचोगवा उत्सव, गान नगाई त्यौहार और योसांग उत्सव, याद रखिएगा।
चलिए 303 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है कि संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमौ शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच मेघालय स्थित उमरोई छावनी में किया गया? याद रखिएगा, इसका जो आपका ऑप्शन ये आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Malaysia. Bharat और मलेशिया के बीच हरिमौ शक्ति 2023 का आयोजन किया गया। ये जो आपका हरिमौ शक्ति है ये एक थल सेना का अभ्यास है। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट्स को देखते हैं। कह रहा है कि हरिमौ शक्ति अभ्यास 2023 ये एक थल सेना का अभ्यास है, भारत और मलेशिया के बीच होता है। भारत के यू उमरोई छावनी मेघालय में इसका आयोजन किया गया। अब देखिए कि उसमें और भी दो तीन कंट्री हैं, जैसे आपका थाईलैंड, श्रीलंका और वियतनाम। इससे भी रिलेटेड अगर भारत का एक्सरसाइज जो जो हुआ है वो भी देख लेते हैं। जैसे आपका ये हरिमऊ तो हो गया, उसके बाद <clears throat> कॉर्पेट 2023, इस बार इसका जो तेईस में इसको किया गया है इस एक्सरसाइज को, ये आपका क्या संस्करण था पैंतीसवां, भारत और थाईलैंड के बीच ये होता है। इस बार इसका आयोजन कहाँ हुआ? अंडमान सागर में। ये किस टाइप का अभ्यास है? नौसेना। जब अंडमान सागर में हुआ तो नौसेना का अभ्यास होगा। देखिए विनवैक्स 2023, इस ये जो है भारत और वियतनाम के बीच होता है। ये इसका जो इस बार आयोजन किया गया है वो वियतनाम में किया गया है। ये किस टाइप का अभ्यास है? थल सेना का अभ्यास। देखिए कि नौवा मित्र शक्ति अभ्यास 2023, इसका जो ये मित्र शक्ति जो है इसका संस्करण था नौवा, भारत और श्रीलंका के बीच औंध पुणे में किया गया है इसका। जब औंध पुणे में है तो यानी थल सेना का अभ्यास है। चलिए क्वेश्चन नंबर 304 की ओर देखते हैं। कह रहा है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे राष्ट्रीय आइकॉन नियुक्त किया है? तो ये जो नियुक्त किया गया है वो आपका किया गया है राजकुमार राव को, याद रखिएगा। अब देखिए जब चुनाव आयोग आयोग आया है तो उससे रिलेटेड फैक्ट्स को देख लेते हैं। <clears throat> जैसे मुख्य चुनाव आयुक्त अभी वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार। ये क्या नंबर के हैं? पच्चीसवां। और उसी तरह से चुनाव आयुक्त और भी दो हैं, अरुण गोयल और अनूप चंद्र पांडे, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 305 को देखते हैं। कह रहा है कि जम्मू कश्मीर में रह रहे अवैध ये विदेशियों की जानकारी के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया? तो ये जो आपका किया गया है 305 का जो आंसर हो जाएगा आर के गोयल, यानी ऑप्शन बी। चलिए ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.